नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel rare facts में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे छत्रपति शिवाजी महाराज जी के बारे में। जी हां दोस्तों, छत्रपति शिवाजी महाराज को शिवाजी या शिवाजी राजे भोसले के नाम से भी जाना जाता है। उनका जन्म 19 फरवरी 1630 में शिवनेरी दुर्ग, जो कि पुणे जुन्नर नगर में है, वहां पर हुआ। उनका जन्म शाहजी भोसले की पत्नी जीजाबाई की कोख से हुआ, जिनको राजमाता जिजाऊ भी कहा जाता था। उनके पिताजी शाहजी राजे भोसले Bijapur के दरबार में उच्च अधिकारी थे। शिवाजी का लालन पालन उनकी माताजी जीजाबाई जी की देखरेख में ही हुआ था। उन्हें युद्ध का प्रशिक्षण और प्रशासन की समझ दादोजी कोंडदेव से मिली हुई थी। वह भारत के महान योद्धा एवं रणनीतिकार थे और हम सब जानते हैं कि उनके नाम से मुगल कांपते थे। 1674 में उन्होंने पश्चिम भारत में मराठा साम्राज्य की नींव रखी थी। शिवाजी बहुत बुद्धिमान थे और उन्होंने कई अनेकों लड़ाइयाँ लड़ी जिनमें वो विजयी भी रहे। उन्हें ये कतई मंजूर नहीं था कि लोग जात पात के झगड़ों में उलझे रहे, वह किसी भी धर्म के खिलाफ नहीं थे। उनका नाम भगवान शिव के नाम से ही नहीं बल्कि अपितु एक क्षेत्रीय देवता शिवाई से भी लिया गया है। उन्होंने एक शक्तिशाली नौसेना का निर्माण किया था, इसलिए उन्हें भारतीय नौसेना के पिता के रूप में जाना जाता है। अपने प्रारंभिक चरणों में ही उनको नौसैनिक बल के महत्व का एहसास हो गया था, क्योंकि उन्हें यह यकीन था कि यह डच, पुर्तगाली और अंग्रेजों सहित विदेशी आक्रमणकारियों से स्वतंत्र रखेगा और समुद्री डाकुओं से भी कोंकण तट की रक्षा करेगा। उन्होंने जयगढ़, विजयदुर्ग, सिंधुदुर्ग और कई अन्य स्थानों पर नौसेना किलों का निर्माण किया था। उनके पास चार अलग-अलग प्रकार के युद्धपोत भी थे, जैसे मंजूहसम पाल्स, गुरबस और गल्ली बट्स। शिवाजी युद्ध की रणनीति बनाने में माहिर थे और सीमित संसाधनों के होने के बावजूद छापेमारी युद्ध कौशल का परिचय उन्होंने तब दिया जब बहुत ही कम उम्र मात्र पंद्रह साल में तोरण किले पर कब्जा करके Bijapur के सुल्तान को पहला तगड़ा झटका दिया था। 1655 आते आते उन्होंने एक के बाद एक कोंडन, जवली और राजगढ़ किलों पर कब्जा कर धीरे धीरे संपूर्ण कोंकण और पश्चिमी घाट पर कब्जा जमा लिया था। Bijapur को जीतने के लिए शिवाजी ने औरंगजेब की सहायता के लिए हाथ आगे बढ़ाया था, पर ऐसा हो न सका क्योंकि अहमदनगर के पास मुगल क्षेत्र में दो अधिकारियों ने छापा मार दिया। वह शिवाजी थे जिन्होंने मराठा की एक पेशेवर सेना का गठन किया। इससे पहले मराठों की कोई अपनी सेना नहीं थी। उन्होंने एक औपचारिक सेना जहां कई सैनिकों को उनकी सेवाओं के लिए साल भर भुगतान किया गया, उसका गठन किया। मराठा सेना कई इकाइयों में विभाजित थी और प्रत्येक इकाई में 25 सैनिक थे।
हिंदू और मुस्लिम दोनों को बिना किसी भेदभाव के सेना में नियुक्त किया जाता था। वह महिलाओं के सम्मान के कट्टर समर्थक भी थे। शिवाजी ने महिलाओं के खिलाफ दृढ़ता से उन पर हुई हिंसा या उत्पीड़न का विरोध किया था। उन्होंने सैनिकों को सख्त निर्देश दिए थे कि छापा मारते वक्त किसी भी महिलाओं को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। यहाँ तक कि अगर कोई भी सेना में महिलाओं के अधिकारियों का उल्लंघन करने के लिए पकड़ा गया तो गंभीर रूप से उसे दंडित किया जाएगा। पन्हाला किले की घेराबंदी से भागने में शिवाजी कामयाब हुए थे। वह गुरिल्ला युद्ध के प्रस्तावक थे। उनको पहाड़ों का चूहा कहा जाता था क्योंकि अपने इलाकों की भौगोलिक गुरिल्ला रणनीति या कहें तो गनीमी कावा जैसे छापा मारना, छोटे समूहों के साथ दुश्मनों पर हमला करना आदि अच्छी तरह से वो इन रणनीतियों से वाकिफ़ थे। उन्होंने कभी भी धार्मिक स्थानों पर या वहाँ पर रहने वाले लोगों के घरे, घरों पर छापा नहीं मारा। दोस्तों, उनकी खासियत थी कि वे अपने राज्य के लिए बाद में लड़ते थे, पहले भारत के लिए लड़ते थे। उनका लक्ष्य था निःशुल्क राज्य की स्थापना करना और हमेशा से अपने सैनिकों को प्रेरित करना कि वे भारत के लिए लड़े और विशेष रूप से किसी भी राजा के लिए ना लड़े। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।